इस सवाल को करने से पहले ना हम एक काम कर लेते हैं, समझ लेते हैं क्या होता है। देखो एग्जाम्पल, एक होता है list price. List price क्या होता है, मान लेते हैं ये एचओ है, ये क्या है हमारा हेड ऑफिस, और मान लेते हैं ये हमारा ब्रांच है, ब्रांच, ठीक है। हेड ऑफिस ने सौ रुपए का सामान, इसके ऊपर प्रॉफिट जोड़ा, मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट यानी पचास रुपए, तो ये सामान कितने का पड़ गया? और ये डेढ़ सौ रुपए का सामान हेड ऑफिस क्या करेगा, ये डेढ़ सौ रुपए का सामान हेड ऑफिस भेज देगा किसको, ब्रांच को। तो जो ये हमारा ब्रांच के पास गया ये पैसा, इसको बोलेंगे list price, list price, इसको बोलेंगे इनवॉइस प्राइस, इसको बोलेंगे आईपी प्राइस। समझ रहे हो बात को, ठीक है ना। तो इसी का अलग अलग नाम है। अब मैं बताऊं, मुझे बताना ब्रांच के लिए ये सामान कितने का है, ब्रांच के लिए ये सामान कितने का है? तो जवाब है सर ब्रांच के लिए ये सामान कितने का है, डेढ़ सौ। यानी अगर मैं कहूं cost to branch, to branch, तो इसका मतलब ब्रांच के लिए ये सामान कितने का है, डेढ़ सौ का। तो कॉस्ट टू ब्रांच, तो इसी को क्या कह सकते हैं हम, कॉस्ट टू ब्रांच। समझ में आई बात आपको? क्योंकि ब्रांच के लिए ये सामान डेढ़ सौ का है, वो हेड ऑफिस ने कितने का भेजा मैटर क्या करता है, ब्रांच के पास आते आते कितने का बन गया हमारा, तो उसके लिए कॉस्ट टू ब्रांच भी हो गया। तो जब कभी भी बोला जाए कॉस्ट टू ब्रांच तो समझ जाना ये इनवॉइस प्राइस ही है, ऐसा मत समझना कि वो कॉस्ट है उसके अंदर प्रॉफिट एड ऑन करना है, ठीक है। अब अगर मैं इसकी कॉस्ट की बात करूं, cost to HO head office के लिए कॉस्ट, तो सर इसके लिए कॉस्ट कितने का होगा पता है, सौ रुपए का, सौ रुपए का है, ठीक है। समझ में आई बात आपको यहां तक? यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक समझ में आ रहा है, ठीक है। यानी सर कॉस्ट टू ब्रांच का मतलब आईपी प्राइस होता है और list price भी आईपी प्राइस को ही कहते हैं। कई बार हेड ऑफिस इंस्ट्रक्शन दे देता है कि यार जो मैंने आईपी प्राइस पे तुझे सामान भेजा है ना वो उस पे मत बेचना, मार्केट में कंपटीशन आ गया है।
क्योंकि ब्रांच को तो मैंने बोला कि भैया डेढ़ सौ का बेच, ब्रांच तो वहाँ पे लगा देगा भैया डेढ़ सौ का कम का नहीं है, हेड ऑफिस से यही इंस्ट्रक्शन आया है। लेकिन कंपटीशन में कोई उसके साथ में एक सौ तीस रुपए का बेच रहा है, तो क्या हेड ऑफिस को तुरंत इंस्ट्रक्शन देना नहीं पड़ेगा कि भैया प्राइस को क्या कर दे, ड्रॉप कर दे। इसने बोला भैया जितने का मैंने भेजा था ना उसके ऊपर एक काम कर, ट्वेंटी परसेंट और कम करके बेचियो, ट्वेंटी परसेंट और कम करके बेचियो। तो मुझे बताओ अब ये ब्रांच कितने का बेचेगा? सर ये ब्रांच कितने का बेचेगा? बेचना था डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में से हमें लेस कर देना चाहिए ना, कितने percent sir? Twenty percent. Twenty percent that is कितना आएगा हमारा? थर्टी, यानी इसको कितना बेचना चाहिए? एक सौ बीस का बेचना चाहिए। यानी सौ रुपए वाले प्रोडक्ट को कितना बेचना चाहिए? एक सौ बीस रुपए का। तो अगर मैं बोलूं कि इसके पास स्टॉक बचा हुआ है, इसके पास स्टॉक बचा हुआ है, सर स्टॉक कितने का बचा हुआ है? मान लेते हैं स्टॉक बचा हुआ है एक लाख का, या एक लाख की जगह पे मान लेते हैं एक बीस का। इसके पास स्टॉक है एक लाख बीस हजार का। किसके पास स्टॉक है सर एक लाख बीस हजार? ब्रांच के पास। और ये किस पे है सर? आईपी पे है। इसका मतलब इसमें प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। प्रॉफिट क्या है हमारा? जुड़ा हुआ है। और प्रॉफिट कितना जुड़ा हुआ है इसके अंदर देखा जाए तो हम सौ का सामान कितने में बेच रहे हैं, यानी हम कितने परसेंट प्रॉफिट ऐड करके बैठे हैं, यानी बीस परसेंट ऑलरेडी एडेड है इसमें। हमें अलग से ऐड करना है या ऑलरेडी एडेड है? ऑलरेडी एडेड है। तो अगर मुझे इसका लोडिंग निकालना होगा ना, तो लोडिंग निकालने के लिए क्या करेंगे, एक लाख बीस हजार डिवाइडेड बाई एक सौ बीस। डिवाइड एक सौ बीस करने का मतलब ये इक्विवेलेंट परसेंट हो गया। डिवाइड एक सौ बीस करने का मतलब क्या हो गया? इक्विवेलेंट परसेंट। आपको लोडिंग का हिस्सा चाहिए दैट इज ट्वेंटी, तो कितना आ जाएगा सर आपका? बीस हजार लोडिंग होगा। तो होगा बीस हजार। आप चेक भी कर लो, एक लाख का सामान होगा और उस पर बीस हजार रुपए का लोडिंग होगा, तभी तो बना होगा हमारा कितना क्लोजिंग स्टॉक, एक लाख बीस हजार। हालाँकि यहाँ से यहाँ तक कितने परसेंट, इसने बोला था मैं बेच रहा हूँ कॉस्ट प्लस पचास परसेंट पे। कॉस्ट प्लस कितने पे बेचा था? क्योंकि सौ का सामान कितने का भेजा था, तो कॉस्ट प्लस पचास परसेंट हो गया। लेकिन डिस्काउंट के कारण से वो प्राइस रिड्यूस हो गया। जो हमारा पचास परसेंट का लोडिंग था वो लोडिंग घट के कितने परसेंट रह गया हमारा? बीस परसेंट। तो अब हमें सारा जो काम करना है वो किसके अकॉर्डिंगली करना है? ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से। हमारा पचास परसेंट का कोई रोल नहीं रह गया सवाल में। समझ रहे हो बात को आप? यहाँ तक क्लियर समझ में आ रहा है? ठीक है। तो इसी बेस पे हमारा एक सवाल भी है जिसे हम करेंगे, ठीक है ना सर। अगर ऐसा कुछ बोला हो तो हमेशा इसका परसेंटेज डिटरमाइन करने के लिए मैंने कहा कि मैं बेच रहा हूँ कॉस्ट प्लस कॉस्ट प्लस eighty percent और हमारा प्राइस ड्रॉप हो गया, प्राइस ड्रॉप कर दिया ट्वेंटी परसेंट का। तो सर आप कैसे पता करेंगे क्या परसेंटेज है? तो हंड्रेड पे काउंट करना हमेशा। सर हंड्रेड प्लस में अस्सी का तो भेजा ही था, यानी एक सौ अस्सी लेस ड्रॉप कर दिया कितने परसेंट? Twenty percent. Twenty percent मतलब छत्तीस, तो बचा कितना हमारा? एक सौ अस्सी में से अगर हम छत्तीस माइनस कर दिए तो एक सौ चौवालीस। इसका मतलब सौ तो हमारा कॉस्ट ही है बाकी का जो पार्ट मर गया चौवालीस, ये क्या है हमारा? लोडिंग है। और हम क्या करेंगे अब? डिवाइडेड बाय 144 और इनटू में लोडिंग जितने परसेंट है, जैसे 44 है तो वो 44 रखेंगे। समझ में आई बात आपको? ठीक है ना? तो इसी बेसिस पे ये सवाल भी है, जिसके अंदर इसी तरीके का कोई इंस्ट्रक्शन गिवन है, जो कि हम करेंगे। और इस टाइप के क्वेश्चन अगर टफ पेपर आया तो डेफिनेटली इस टाइप का क्वेश्चन देगा एग्जामिनर। मैं फॉर्मेट बना लूँ फटाफट से, मैं फॉर्मेट बना लूँ। क्या क्या बनाना है? ब्रांच एडजस्टमेंट है तो स्टॉक तो छोटा सा बनना है, पहले लिख ही लेते हैं पर्टिकुलर। सर यहाँ पे क्या क्या गिवन है? हंड्रेड परसेंट प्राइस गिवन है, branch adjustment account, branch profit and loss account, branch expense account भी बनाना है, देखो ब्रांच स्टॉक अकाउंट भी बनाना है, ब्रांच डेटर अकाउंट भी बनाना है, सारी चीजें बनाना है। तो ये तो हो गया स्टॉक। हम ना ब्रांच का जो एक और है ना पी एंड एल, वो पीछे बना लेंगे एक साथ, क्योंकि यहाँ आना पॉसिबल नहीं है। बाकी का हम यहाँ बना लेते हैं छोटे छोटे। क्या बन गया ये? ब्रांच डेटर अकाउंट, ठीक है सर। और क्या बनाएँगे? और बना लेते हैं ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट। कितने अकाउंट हो गया चेक कर लेते हैं। एक कहता है ये, ठीक है, कितने अकाउंट हो गए? देखिए यहाँ पे कहता है ब्रांच स्टॉक बन चुका है, ब्रांच डेटर बन चुका है, ब्रांच एक्सपेंस बन चुका है, branch adjustment and profit and loss, ये तो कंबाइन ही बनाएँगे। तो ये हम ना एक काम करते हैं, पीछे बना लेते हैं। पीछे कहाँ? यहीं पे बना लेते हैं, थोड़ा आराम से बन जाएगा। एक ना लोकल परचेज भी होता है, वो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, उसको आप स्किप कर सकते हो अभी फिलहाल के लिए। बाकी आप करना चाहो तो करोगे, समझ में आ जाएगा। ये आ गया हमारा branch adjustment, branch adjustment account, branch adjustment account.
चलिए अब सवाल को पढ़ते जाएंगे और एक एक करके फिल करते जाएंगे। कहता है ये कि Mayur store limited with their head office Delhi invoice goods Noida 20% less than list price, यानी जो हम इनवॉइस कर रहे हैं वो list price से 20% कम पे कर रहे हैं। यानी सर हमारा अगर 100 रुपए का सामान होगा और list price क्या है, कहता है भैया जो list price है, list price cost plus 100% है, यानी सर ये हमारा हो गया कॉस्ट और इसके ऊपर हमने मार्कअप यानी प्रॉफिट, इसको मार्कअप भी बोला जाता है, ध्यान रखिएगा, 100। तो अब जो 200 निकल के आया है that is क्या बना हमारा list price, ये क्या बना हमारा। अब कहता है इससे भी 20% कम पे बेचेंगे तो इसका 20% कितना होगा, that is 40। तो इसका मतलब हमारा सामान जो है 160 है, यानी 60% का हिस्सा क्या है लोडिंग और बाकी का पैसा क्या है कॉस्ट। तो जहां पे भी लोडिंग निकालना होगा तो क्या करेंगे, 60 डिवाइडेड बाय 160, 60 डिवाइडेड बाय 160 करेंगे और हर किसी का लोडिंग आता जाएगा। तो अब चलिए फटाफट से हम कर लेते हैं सवाल को। हमने एक लोडिंग का टेंटेटिव माइंड में आइडिया तो ले ही लिया है। आगे कहता है इसके अंदर आपको इनवॉइस क्रेडिट सेल्स, कहता है कि जो मेड है इनवॉइस वो क्रेडिट सेल्स कैश सेल्स दोनों है, फॉलोइंग अकाउंट बनाना है। तो ब्रांच का स्टॉक अकाउंट। अब देखिए मजे की बात क्या कह रहा है, मजे की बात क्या कह रहा है, branch at cost to branch, क्या कह रहा है कॉस्ट टू ब्रांच। अगर कॉस्ट टू ब्रांच है तो ये कॉस्ट प्राइस है या इनवॉइस प्राइस है, ये इनवॉइस है, क्योंकि ब्रांच के लिए कॉस्ट का मतलब क्या होगा, इनवॉइस प्राइस ही होने वाला है। तो चलिए आ जाते हैं, आ जाते हैं हम to balance BD, to balance BD. Sir balance BD कितने का है, बैलेंस बीडी है हमारा 4000 का, ठीक है सर। बैलेंस बीडी हमारा चार नहीं चालीस का। इसके बाद क्या है, हम टिक भी करते जाएंगे। ब्रांच का डेटर, ये बना है डेटर, ये डेटर है, ये डेटर है और इसे रख रहे हैं हम स्टॉक, ठीक है। तो ब्रांच का डेटर टू बैलेंस बीडी कितने रुपए है डेटर का, 30,000, आप बताते जाइएगा। इसके बाद आगे आते हैं गुड्स रिट्रीव एचओ, आपका एट इनवॉइस प्राइस, किस पे, इनवॉइस प्राइस। तो सर गुड्स कहता है goods receive from HO at invoice price, कितने का है हमारा, तीन लाख साठ हजार, तीन लाख साठ हजार। इसके ऊपर थोड़ा सा काम करना है, हालांकि मैं लिख देता हूं 3,60,000, ठीक है। मैं इसके ऊपर स्टार भी लगा लेता हूं, थोड़ा और काम करेंगे इस पे। कैश सेल्स यहीं पे आ जाएगा, सेल्स, और इसी के नीचे आ जाएगा कैश और क्रेडिट दोनों। तो सर कैश सेल्स कैश में है हमारा, कितने का कैश में है, कैश में है तीन लाख नब्बे है, नब्बे नाइन्टी, और क्रेडिट में क्रेडिट में है तीन लाख, तो टोटल तीन नब्बे। और सर क्रेडिट सेल्स यहाँ भी आ जाएगा, क्रेडिट सेल्स कितने का? तीन लाख का, ठीक है। क्रेडिट सेल्स भी आ गया। कैश रिसीव फ्रॉम डेटर कहाँ पे आएगा बताओ? डेटर अकाउंट में, बाय कैश कितने का? दो लाख चालीस हजार। चलिए गुड्स इन ट्रांजिट, अब सर गुड्स इन ट्रांजिट कितना है हमारा? चालीस हजार। अब हमारे पास रास्ते में था तो मैं यहीं पे लिख लेता हूं, to goods in transit, goods in transit कितने का? यानी सर हेड ऑफिस ने से कहता है रिसीव हमने तीन साठ किए हैं और रास्ते में अभी चालीस है, इसका मतलब वहां से सामान जो आया होगा वो कितने का आया होगा? वो आया होगा हमारा चार लाख का। तो मैंने सिंपल यहाँ पे लिख लिया। अब ये देखने वाली बात है कि साल के अंत तक ये रिसीव हुआ या नहीं हुआ। अगर साल के अंत तक ये रिसीव नहीं होता है तो हमें क्लोजिंग स्टॉक को दो पार्ट में बाइफिकेट करना होगा, एक तो नॉर्मल क्लोजिंग स्टॉक जो हमारे पास है और एक गुड्स इन ट्रांजिट के नाम से। लोडिंग दोनों पे ही निकलेगा, लोडिंग किस पे होगा? दोनों पे ही होगा। सर ब्रांच का एक्सपेंस, तो एक एक्सपेंस अकाउंट बनाना था, expense account. Sir branch expense account है तो सबसे पहले हमारे जितने भी खर्चे हैं उसका हम क्या करेंगे सर? जितने भी खर्चे हैं इधर लिख लेंगे। क्या है हमारा ब्रांच एक्सपेंस में क्या क्या है? टोटल अमाउंट दे दिया। ब्रांच एक्सपेंस क्या देता है? दो हजार या बेड डेट्स दो हजार है।
ब्रैकेट दो हज़ार चालीस हज़ार।
ब्रांच एक्सपेंस चालीस हजार, एक्सपेंस चालीस हजार। तो इसने ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट क्यों बोला था बनाने को? चलिए कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद बेड डेट्स कितने का है? दो हजार, इधर आ जाएगा बाय बेड डेट्स कितने का? दो हजार। और एक बेड डेट्स हमारा पीछे भी आ जाएगा पी एंड एल के अंदर, है ना, पी एंड एल के अंदर टू बेड डेट्स दो हजार, दो हजार ही था ना, ठीक है। इसके बाद loss by fire invoice price transfer to goods to Faridabad. पहले लॉस बाय फायर है, कितने का लॉस बाय फायर है? तो इधर आ जाएगा बाय लॉस चौबीस सौ। इसका लोडिंग एक साथ ही निकाल लेंगे, लोडिंग सभी का, अभी कुछ नहीं कर। Transfer good to Faridabad branch at IP. अब सर हमारा ब्रांच कौन सा है? Mayur store limited, their head office in Delhi and goods its branch Noida. Noida का ब्रांच है हमारा, हमने कहाँ भेजा? फरीदाबाद। तो हम भेजेंगे तो इधर आ जाएगा बाय गुड्स ट्रांसफर कितने का कर दिया? छह हजार का। इस पे भी लोडिंग निकलेगा क्योंकि आईपी पे है। गुड्स प्लीफर्ड नॉर्मल बता रहा है ये, आईपी पे गुड्स प्लीफर्ड नॉर्मल कितने का? हजार रुपए। तो बाय गुड्स प्लीफर्ड, प्लीफर्ड कितने का है सर, यानी प्लीफ्रेज, गुड्स प्लीफ्रेज एक हजार, ये नॉर्मल है तो पूरा ही आएगा वहां पे। रेमिटेंस टू हेड ऑफिस, कहता है हेड ऑफिस को हमने रेमिटेंस कर दिया तीन लाख तीस हजार, तो इसका कोई रोल है नहीं यहाँ पे, तीन लाख तीस हजार क्योंकि कैश दे ही रखा, तो ऑलरेडी आप देखो इन इसको जोड़ लो और इसको जोड़ लो तो तीन तीस ही बनने वाला है, क्योंकि हमने क्या भेजा होगा, कैश सेल्स और क्रेडिट से पैसा है, दोनों मिला के भेज दिया होगा। तो कैश सेल्स कितने का था, नब्बे का, और जो पैसा आया वो कितने का था हमारा, तीन आ, मतलब आ, दो चालीस, तो दोनों को जोड़ोगे तो कितना बनेगा, तीन तीस। तो ये लाइन देना बिल्कुल बेकार है इसके लिए, ये किसी काम का लाइन नहीं है, लेकिन बच्चे को परेशान हो सकते हैं इस लाइन के अंदर। Insurance claim admitted against loss by fire बारह सौ रुपए, तो सर ये तो पी एंड एल में जाएगा इंश्योरेंस का क्लेम, बाय साइड में इंश्योरेंस कितने का, बारह सौ का। अब आगे आ जाते हैं, कहता है डेटर एट द एंड और closing stock at the end, तो by balance CD, by balance CD कितने का है सर, एटी एट, और क्लोजिंग का इधर by balance, by balance CD कितने का है, साठ हजार, साठ हजार। ओहो, चलिए इसको थोड़ा सा हम नीचे लेके चलते हैं। ठीक है, टोटलिंग पे ध्यान देते हैं आप, सारा इंफॉर्मेशन ले लिया हमने, अब टोटलिंग पे। अब बाय बैलेंस सीडी जो कहता है क्लोजिंग स्टॉक कितना कह रहा है हमें, साठ हजार। अब सवाल में ये नहीं कह रहा कि भैया ये इसके अंदर जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ, गुड्स एंड ट्रांजिट आया ही नहीं आया, तो अब आपकी इच्छा है कि आप क्या मानते हैं, ठीक है ना, वो आपके ऊपर टोटल डिपेंड करता है। आप समझ सकते हो कि जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक साठ हजार है, अगर आप मानते हो कि अभी तक सामान नहीं आया तो इसको दो पार्ट में तोड़ दोगे, एक तो तोड़ दोगे किसमें सर, चालीस हजार और बीस हजार में। अगर आप मानते हो कि भैया साल में तो सामान आ ही गया होगा, यही सामान है, तब उस केस के अंदर आप पूरा साठ लिखोगे, यहाँ पे गुड्स एंड ट्रांजिट लिखने की कोई जरूरत नहीं है। समझ में आई बात आपको, ठीक है ना, वो आपके ऊपर, इसके लिए नोट देना पड़ेगा आपको एग्जाम में। चलिए टोटल कर ले, यहाँ पे क्या आता है टोटल करने पे, सर टोटल करते हैं थ्री नाइन्टी, चौबीस सौ, छः हजार, एक हजार, साठ हजार, four fifty nine four hundred, four fifty nine four hundred, four fifty nine four hundred minus चालीस हजार माइनस चार लाख। यहां देखिए सरप्लस आ रहा है, यहां कितने का? उन्नीस हजार चार सौ। सरप्लस कितने का आ गया हमारा? उन्नीस हजार चार सौ का। अब लोडिंग वगैरह निकालना चालू करें। डेटर भी क्लोज कर देता हूं, चलो डेटर का ऐसा कोई रोल है नहीं। अब देखो ब्रांच एक्सपेंस फालतू में बनवाया जबकि कोई था ही नहीं एक्सपेंस।
भैया शॉर्टेज इसमें बता रहा है।
शॉर्टेज है, शॉर्टेज पहले से दे रखा था। कितने का शॉर्टेज आ रहा है?
छः सौ।
छह सौ, एक मिनट रुको, ये तीन तीस दोनों साइड मैच है। सरप्लस कितना आ रहा है?
साठ हज़ार।
Excess profit on credit sales.
excess Credit sale साठ हज़ार।
सिक्सटी। तो शॉर्टेज यहाँ पे शॉर्टेज दे रखा था कहीं,
शॉर्टेज भैया बैलेंसिंग फिगर है छः सौ।
और सरप्लस भी दे रखा है।
Surplus excess profit on credit sale है साठ हज़ार।
क्रेडिट सेल्स के आगे कुछ लिखा है? हाँ,
इसमें ना ट्रांजिट को भी ऐड किया अलग से।
क्लोजिंग में, यानी यहाँ पे है, यानी ये मान के चल रहा है कि हमारा क्लोजिंग भी है, तो लिख देते हैं चलो गुड्स इन ट्रांजिट चालीस ऐसे। अरे बाकी आपके ऊपर अजम्पशन के ऊपर डिपेंड करता है ये। कितना है हमारा टोटल, अब तो और आएगा ज्यादा, ये चार निन्यानवे चार सौ माइनस कितना आ रहा है? उनसठ चार सौ, तो
साठ
साठ, साठ,
छः सौ रुपये शॉर्टेज ले रहे
छह सौ रुपये शॉर्टेज, कहीं भूल तो नहीं गए यहां से लेना।
फिगर आया
बैलेंसिंग फिगर छः सौ रुपये शॉर्टेज साठ हज़ार। साठ हज़ार जो है excess profit on credit sale.
पढ़ के बताना भाई, बताना क्या है?
अरे मेरे को क्या मालूम यार आंसर मैं तो बता रहा हूँ क्वेश्चन
एक मिनट, यहाँ पे पढ़ लेते हैं लाइन, क्या पता हमने यहाँ पूरा ना पढ़ा हो क्रेडिट सेल्स के बारे में। कहता है from the following, sorry hundred percent, कहता है cash sales were made at invoice price and credit sales made अच्छा list price. कहता है क्रेडिट सेल्स तो हम बेचेंगे नॉर्मल list price पे, list price का मतलब उसमें कोई डिस्काउंट नहीं है, और जो कैश सेल्स होगा वो डिस्काउंट पे है, तो क्रेडिट सेल्स ये है, ठीक है। तो हम वैसे नॉर्मली कितना देख रहे हैं 160, यानी ये 40% और एक्स्ट्रा बिकेगा हमारा, यानी ये जो भी इसके अंदर देखा जाए क्रेडिट सेल्स, अब समझिएगा बात को, क्रेडिट वाला जो सेल्स है कहता है कि भैया हम कॉस्ट प्लस 100 पे ही बेचेंगे, यानी क्रेडिट वाला हम list price, list price क्या था हमारा दो सौ रुपए अजम्पशन लिया हमने, और जो हमारा इनवॉइस प्राइस जो हमने निकाला वो कितना निकला 100, मतलब कि जो कट पिट करके निकाला 160 रुपए। अब हमारा क्रेडिट सेल्स बोलता है हम इतने पे ही बेचेंगे, तो यानी इसके बीच में देखा जाए तो क्रेडिट सेल्स ये 160 है और ये 100 प्लस 100 है, तो कितना एक्स्ट्रा बेच रहे हो आप 40। क्रेडिट सेल्स को कितना परसेंट एक्स्ट्रा बेच रहे हो 40। तो क्रेडिट सेल्स पे अगर आप प्रॉफिट निकालोगे जो एक्सेस सेल्स किया है, कैसे निकालोगे आप, 3 लाख इंटू में 40 डिवाइडेड बाय कितने परसेंट इसमें एक्स्ट्रा 200, इसको एक बार डिवाइड करके निकालो कितना आता है, 3 लाख डिवाइडेड बाय 200 इंटू में 40, कितना आ गया, यानी सर हम क्रेडिट सेल्स ना साठ हजार रुपए एक्स्ट्रा बेच रहे हैं। नहीं समझे बात,
ये जो इस क्वेश्चन में जो सारे इनवॉइस प्राइसेस हैं ये 160 का होता है।
160 के अकॉर्डिंग है
क्रेडिट सेल
क्रेडिट सेल्स, तो 60,000 था ना, तो इसलिए जो सरप्लस आ जाएगा ना एक्सेस सेल्स वाला वो आ गया यहाँ पे क्या, यानी हमने ये सेल्स जो इधर दिखाया हुआ है वो हमारा नॉर्मल से कहीं ज्यादा दिखाया हुआ है, जो कि कितना आ गया हमारा 60,000। समझ रहे हो बात, 60,000 एक्स्ट्रा, क्योंकि हमारा जो प्रॉफिट निकल के आएगा वो प्रॉफिट निकल के आएगा, एक तो नॉर्मल जो चल रहा है वो तो रहेगा ही, उससे कहीं ज्यादा भी आएगा, तो वो कितना आ गया हमारा 60,000। ठीक है, अब निकालेंगे तो इधर शॉर्टेज आ रहा होगा शायद, अब आ रहा होगा शॉर्टेज। ठीक है, और ये लाइन हमने पहले नहीं पढ़ा था जो कि पढ़ना चाहिए था, वहां पे लिखा हुआ है देखो शॉर्टेज, शॉर्टेज कितना आ गया 600। आप इसको टोटल कर लेंगे ना, ठीक है। चलिए ब्रांच एक्सपेंस को एक्सपेंस में डाल देते हैं चालीस हजार रुपए, ब्रांच एक्सपेंस चालीस हजार। अब सबके हर किसी का लोडिंग निकालते हैं। सबसे पहले तो लोडिंग सरप्लस तो पूरा ही आएगा, सरप्लस पूरा आएगा, बाय सरप्लस कितना? साठ हजार। बाय लोडिंग, अब लोडिंग की बात करें तो लोडिंग किस पे होगा? ओपनिंग स्टॉक पे। ओपनिंग स्टॉक था कितने का? चालीस का। अब कितना करेंगे ये सिक्सटी डिवाइडेड बाय वन सिक्सटी, तो ये कितना आ जाएगा सर? पंद्रह हजार। और किस पे निकालेंगे? गुड सेंट पे। गुड सेंट पे कितने का था टोटल गुड सेंट? चार लाख, इंटू में सिक्सटी डिवाइडेड बाय वन सिक्सटी करेंगे, कितना आएगा? एक लाख रुपए। और किस पे था लोडिंग? इस साइड डेबिट साइड में। बस सरप्लस पूरा आ गया, पूरा ले लिया। बाय साइड में किस पे है? लॉस, लॉस एबनॉर्मल है, लॉस एबनॉर्मल है ना, तो टू सबसे पहले लोडिंग निकालो, एबनॉर्मल लॉस सर कितना? चौबीस सौ था, तो चौबीस सौ पे अगर हम निकालते हैं तो डिवाइडेड बाय वन सिक्सटी, 160 इंटू में 60, तो 900 आ रहा है, और बाकी का कॉस्ट यहाँ आ जाएगा।
सर वो चार लाख इंटू सिक्सटी अपॉन में वन सिक्सटी डेढ़ लाख आ रहा है।
हाँ डेढ़ लाख आ रहा है, कर देते हैं डेढ़ लाख, इधर 1500 आएगा, यहाँ टोटल गलत हो गया, डेढ़ लाख आ गया फिर ये, ठीक है। अब आ जाते हैं, मैंने इस पे भी लोडिंग निकाल लिया, कहाँ गया? लॉस पे। गुड्स ट्रांसफर, इस पे भी लोडिंग निकलेगा, तो गुड्स ट्रांसफर पे लोडिंग निकालेंगे, टू गुड्स ट्रांसफर कितना था? छह हजार, छह हजार डिवाइडेड बाई वन सिक्सटी इंटू में सिक्सटी, बाईस सौ पचास। और किस पे निकालना है? इसके बाद आ जाते हैं गुड्स प्लीफर्ड, ये भी एबनॉर्मल है, नॉर्मल बोला था ना उसने, तो यहाँ लिखेंगे गुड्स प्लीफर्ड कितने रुपए था सर? गुड्स प्लीफर्ड था हमारा एक हजार रुपए, तो यहाँ कितना ले लिया हमने? एक हजार रुपए। इसके बाद देखा जाए तो इसके बाद गुड्स प्लीफर्ड के बाद क्या है? बैलेंस सीडी, तो बैलेंस सीडी कितने हमारे टोटल इकट्ठा ही निकाल लेता हूँ, एक लाख है ना, एक लाख डिवाइडेड बाई वन सिक्सटी इंटू में सिक्सटी, तो ये आ गया सैंतीस पाँच सौ। टू लोडिंग किस पे? क्लोजिंग स्टॉक पे कितना? सैंतीस हजार पाँच सौ। इसके बाद क्या था हमारा? शॉर्टेज, शॉर्टेज कितने का पड़ा हमारा? छः सौ, छः सौ डिवाइडेड बाई वन सिक्सटी इंटू में सिक्सटी, तो दो सौ पच्चीस रुपये, दो सौ पच्चीस। और बाकी का यहाँ आ जाएगा कॉस्ट, कॉस्ट माइनस छः सौ, ये आ गया तीन सौ पिछहत्तर रुपये। देखिए और कुछ तो नहीं रह गया, सर क्रेडिट सेल्स में 360 भी दिखा सकते हैं क्या? हाँ बिल्कुल, क्रेडिट सेल्स में आप 360 भी दिखा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं 360 नहीं दिखाना, वो तीन लाख का ही बोला है उसने। क्लियर है यहाँ तक? टोटल करें, जीपी निकालें, छह हजार, पंद्रह हजार, सॉरी साठ हजार है, पंद्रह हजार, एक लाख पचास हजार, टोटल आ गया दो पच्चीस माइनस नौ सौ माइनस बाईस सौ पचास माइनस एक हजार माइनस सैंतीस पाँच सौ, कितना आ रहा है? एक तरह से एक सौ पच्चीस। जीपी बताइए क्या आ रहा है? एक सौ पच्चीस
एक तिरासी।
बाय एक तिरासी। चलिए अब करते हैं यहाँ प्लस बारह सौ, one eighty four, three twenty five, one eighty four, three twenty five, यहाँ क्या आएगा? टू नेट प्रॉफिट, माइनस कर देते हैं दो हज़ार माइनस चालीस हज़ार माइनस पंद्रह सौ माइनस थ्री सेवेंटी फाइव, कितना आ रहा है? एक चालीस चार सौ पचास, एक चालीस चार सौ पचास, ये आ गया नेट प्रॉफिट। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था एक तरीके से, और आपको क्लियर भी हो गया होगा ब्रांच का। अब तो कोई क्वेश्चन डाउट में रहता है तो वो डाउट पूछ सकते हो। कल मोस्ट प्रोबेबली अगर मैंने लीज स्टार्ट किया तो कल ही खत्म कर दूंगा मैं लीज स्टार्ट करके, या डिपार्टमेंटल कराना हुआ तो डिपार्टमेंटल कर लेंगे कल हम। बताइए किसी बच्चे, जितने बच्चे लाइव हैं किसी को कोई डाउट? जितने बच्चे लाइव हैं किसी को कोई डाउट बताइए। अंजलि, ओम, समीर, विशाल, किसी को कोई डाउट? नो, क्लियर? तो कल की क्लास जैसे कि मैंने बोला ग्यारह बजे मैं रेगुलर ही क्लास लूंगा, जैसे जैसे टॉपिक होगा उसके हिसाब से आगे बढ़ता जाऊंगा। और कल अगर लीज स्टार्ट किया तो कल ही हम लीज को खत्म कर देंगे पूरा चैप्टर, जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, थियोरेटिकल पार्ट है। अब हमारे मेन चैप्टर कौन कौन से रह गए हैं सर? एक डिपार्टमेंटल रह गया, एक एनपीओ रह गया है, और डेप्रीसिएशन में रिवैल्यूएशन वाला टॉपिक एक मैं बता दूंगा। छोटे छोटे से टॉपिक है। आपका पंद्रह तारीख तक मेरा टारगेट है और डेफिनेटली पंद्रह तारीख तक मैं ये सिलेबस खत्म कर दूंगा। तो आपको प्रैक्टिस करना है बाकी के किस तरीके से करते हो। अभी टेस्ट चेक नहीं हुआ, आज टेस्ट को चेक करेंगे, ऑफलाइन वालों का भी नहीं हुआ तो आज चेक कर लेंगे, फिर दोबारा जब चेक करके मैं दूंगा तभी मैं अगला टेस्ट का अनाउंसमेंट करूंगा।
चलिए ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर सेम, और फिर टू बी कंटिन्यू हम करेंगे न्यू चैप्टर।